नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है आठ नवंबर बुधवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। पीएम मोदी आज दमोह जिले के दौरे पर हैं। उन्होंने दमोह के इमलाई गांव में जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस कभी गरीबी खत्म नहीं कर पाई, क्योंकि कांग्रेस के नेताओं की नीयत ठीक नहीं थी। अमीर और अमीर होते गए और गरीब और गरीब होते गए। पीएम मोदी ने कहा कि आज का समय कांग्रेस से सबसे ज्यादा सावधान रहने का है। कांग्रेस वो पार्टी है जो गरीबी का हक का पैसा छीन लेती है। कांग्रेस वो पार्टी है जो हजारों करोड़ रुपए के घोटाले करती है। कांग्रेस वो पार्टी है जो एक समाज को दूसरे से लड़ाकर कुर्सी कब्जा करने का खेल करती है। कांग्रेस के लिए देश और राज्य का विकास जरूरी है, इसके लिए सिर्फ अपना स्वार्थ जरूरी है। उस समय देश के पीएम रिमोट से चलते थे, अब कांग्रेस के अध्यक्ष रिमोट से चल रहे हैं। राजस्थान विधानसभा चुनाव की कैंपेनिंग के लिए मंगलवार को नागौर पहुंचे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह एक बड़े हादसे का शिकार होते होते बाल बाल बच गए। दरअसल शाह जब रथ में सवार होकर शहर की सड़क में सभा कर रहे थे तो इस दौरान बिजली के तार से रथ टकरा गया। इस दौरान चिंगारियां उठने लगी और तार टूट गए। यह हादसा डीडवाना कुचामन जिले के परबतसर शहर में हुआ है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के दौरे के दौरान नागौर में हुए हादसे की मुख्यमंत्री ashok gehlot ने गंभीर मानते हुए उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए हैं। कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी बुधवार को मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं। वे सांवेर में थोड़ी देर में जनसभा को संबोधित करेंगी। खातेगांव, देवास में सभा और इंदौर में रोड शो करेंगी। इंदौर में प्रियंका का तीन दिन में ये दूसरा दौरा है। चुनावी सभा में कमलनाथ ने कहा, गुंडागर्दी करने वाले समझ जाएं, कल के बाद परसों भी आता है, सबका हिसाब लिया जाएगा। कमलनाथ 2018 के नहीं 2023 के मॉडल हैं। उन्होंने कहा, ये पूछते हैं कि 70 साल में कांग्रेस ने क्या किया। मोदी और शिवराज जी, आप जिन स्कूल कॉलेजों में गए वो कांग्रेस ने बनाए। कांग्रेस की गारंटी यात्रा पर आगाज के एक दिन बाद ही ब्रेक लग गया है। बताया जा रहा है कि दीपावली के चलते कांग्रेस की गारंटी यात्रा कुछ समय के लिए रोकी गई है। आपको बता दें कि सीएम गहलोत ने मंगलवार को जयपुर में कांग्रेस की गारंटी यात्रा पर आगाज किया था, लेकिन अब प्रदेश के दूसरे संभागों में 14 नवंबर से गारंटी यात्रा के दूसरे फेज का आगाज होगा। राजस्थान में 25 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले प्रदेशवासियों तक अपनी सात गारंटी पहुंचाने के लिए कांग्रेस ने गारंटी यात्रा की शुरुआत की थी। यात्रा सात संभागों में निकाली जाने वाली है। अब 14 नवंबर से यात्रा की शुरुआत होगी। नामांकन भरने का काम पूरा होने के साथ ही भाजपा और कांग्रेस ने रूठों को मनाने का काम शुरू कर दिया है। 9 नवंबर को नामांकन वापसी की आखिरी तारीख है। पार्टी दो दिन रूठों को मनाएगी, इसके बाद जो नहीं माने उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। करीब तैंतीस सीटों पर दोनों पार्टियों के बागियों ने पार्टी प्रत्याशियों की नींद उड़ा रखी है। भाजपा ने झोटवाड़ा से निर्दलीय नामांकन दाखिल करने वाले राजपाल सिंह शेखावत को मनाने की जिम्मेदारी पूर्व सीएम vasundhara raje को सौंपी है। राजपाल राजे के करीबी नेताओं में गिने जाते हैं। पार्टी ने इस बार राजे के तीनों करीबी राजपाल, अशोक परनामी और यूनुस खान का टिकट काट दिया है।
उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के साथ बुधवार को अजमेर के मेयो गर्ल्स कॉलेज के वार्षिकोत्सव में पहुँचे। उपराष्ट्रपति विशेष विमान से किशनगढ़ एयरपोर्ट पर लैंड हुए। जिला पुलिस प्रशासन ने उनका स्वागत किया। स्वागत के बाद उपराष्ट्रपति का काफिला मेयो गर्ल्स कॉलेज स्कूल में पहुँचा। उपराष्ट्रपति स्कूल के पैंतीसवें वार्षिक पुरस्कार सम्मान समारोह में शामिल हुए हैं। उन्होंने यहाँ छात्राओं को सम्मानित किया। समारोह में मेयो गर्ल्स स्कूल कमेटी के जोधपुर पूर्व महाराज गज सिंह ने उपराष्ट्रपति का आभार जताया। प्रिंसिपल सुप्रीत बख्शी ने भी संबोधित करते हुए स्कूल के बारे में बताया। नकली सोने की 11 चैन के बदले गोल्ड लोन लेने वाले तीन आरोपियों को चित्तौड़गढ़ पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपियों ने आईसीआईसीआई बैंक में नकली गहने रखवा कर तेरह लाख सतहत्तर हजार रुपए का लोन लिया। तीनों आरोपियों में से एक सुनार भी है। तीनों ने मिलकर गुजरात के वलसाड़ जिले के धर्मपुर थाना क्षेत्र में भी इसी तरह धोखाधड़ी की थी, जहां से तीनों वांछित हैं। एसपी राजन दुष्यंत ने बताया कि साइबर सेल की मदद से मोबाइल कॉल डिटेल के आधार पर पारलिया भादेसर के दिनेश कुमार और उसके साथी कमलेश सुखवाल को गिरफ्तार किया गया है। राजस्थान विधानसभा चुनाव को देखते हुए जिला प्रशासन और पुलिस सतर्क हो गई है। चुनाव भयमुक्त और निष्पक्ष करवाने के लिए रूट मार्च निकाल रही है। जैसलमेर के ग्रामीण और शहरी इलाकों में बीएसएफ और पुलिस के अधिकारी रूट मार्च निकाल रहे हैं ताकि लोगों में किसी भी तरह का भय न हो। एसपी विकास सांगवान ने बताया कि विधानसभा चुनाव शांतिपूर्ण और भयमुक्त मतदान करने के लिए शहर के मुख्य मार्गों से रूट मार्च निकाला गया। घाटोल कस्बे से गुजर रहे नेशनल हाईवे पर पुलिस थाने के सामने बांसवाड़ा से प्रतापगढ़ की ओर जा रहा ट्रोला अचानक अनियंत्रित होकर सड़क के किनारे बिजली के पोल को तोड़ते हुए पास में ही ऑटो गैरेज की दुकान में घुस गया। इससे दुकान की एक हिस्से की दीवार क्षतिग्रस्त हो गई। दुकान बंद होने के कारण कोई हादसा नहीं हुआ और कोई जनहानि नहीं हुई। विद्युत पोल और दीवार क्षतिग्रस्त होने से नुकसान हुआ और बिजली गुल हो गई। मौके पर आवाजाही करने वाले लोगों की भीड़ एकत्रित हो गई। bikaner के पखवाड़े भर में ही एक और हवाला एजेंट जिला पुलिस के हत्थे चढ़ गया। बिछवाल पुलिस और डीएसटी ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए निजी बस स्टैंड के पास से उसे पकड़ा। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक दीपक शर्मा ने बताया कि जिला पुलिस काफी समय से हवाला कारोबार करने वालों के पीछे पड़ी थी। मंगलवार को बिछवाल एसएचओ महेंद्र दत्त शर्मा को हवाला एजेंट के बारे में सूचना मिली कि एक व्यक्ति लाखों रुपए इधर उधर करने वाला है। इसके बाद बिछवाल पुलिस और डीएसटी ने मिलकर हवाला एजेंट की घेराबंदी कर रोडवेज बस स्टैंड के पास उसे दबोच लिया। तापमान में उतार चढ़ाव के कारण राजस्थान में कम दबाव का क्षेत्र बनने लगा है। इसके असर से 48 घंटे के दौरान मौसम में बदलाव आएगा। मौसम विभाग के अनुसार 9 और 10 नवंबर को नया मौसम तंत्र बनने के कारण प्रदेश में कई जगह हल्की बारिश भी हो सकती है। सीकर में मंगलवार सुबह से बादलों की आवाजाही रही। दोपहर में बादलों के कारण अधिकतम तापमान में करीब डेढ़ डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। फतेहपुर में अधिकतम चौंतीस डिग्री और न्यूनतम पंद्रह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया।
राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले पार्टियों के कई रंग नजर आ रहे हैं। इन चुनावों को जीतने के लिए नेता हर तरह की जोर आजमाइश कर रहे हैं। अलवर के राजगढ़ लक्ष्मणगढ़ विधानसभा क्षेत्र का एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। इस सीट से कांग्रेस उम्मीदवार मांगीलाल मीणा समर्थन मांगने के लिए विधायक जौहरीलाल के घर गए। उस समय जौहरीलाल का बेटा फूट फूट कर रोने लगा और कांग्रेस उम्मीदवार के पैरों में जा गिरा। अचानक हुई इस घटना से कांग्रेस उम्मीदवार घबराकर मौके से भाग निकले। हाल ही में मांगीलाल को मोची की दुकान पर जूते पॉलिश करते हुए देखा गया था। राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं का दल बदल का दौर जारी है। बुधवार को 2008 लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की टिकट पर लड़ चुकी सुनीता भाटी ने जयपुर में भाजपा ज्वाइन कर लिया है। चुनाव से पहले ये कांग्रेस के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने सुनीता भाटी को आधिकारिक रूप से भाजपा की सदस्यता दिलवाई। भाजपा की सदस्यता ग्रहण करने के बाद सुनीता भाटी ने कहा, भाजपा राजस्थान में डबल इंजन की सरकार बना रही है। वहीं कार्यक्रम को संबोधित करते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने कहा, भाजपा और नरेंद्र मोदी जी ने जो कहा वो करके दिखाया। इस मौके पर प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, पोखरण से कांग्रेस नेता सुनीता भाटी भी भाजपा में शामिल हुई। इस दौरान कई सामाजिक संगठनों से जुड़े लोग भी भाजपा में आए हैं। उदयपुर शहर में कसारों की ओल अभी अल सुबह से देर रात तक ठक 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 की आवाज़ से गूंजती थी। ये आवाज़ यहाँ बनने वाले पीतल और तांबे के बर्तनों की हुआ करती थी। इस पर डिजाइन बनाने के लिए कारीगर हथौड़ों से पीटते हैं। अब ये सिमट कर कुछ घरों तक ही रह गई है। ऐसा पीतल के बर्तनों का चलन घटने और अन्य कारणों से हुआ है। आज से 20 साल पहले कसारा समाज के 40 से अधिक परिवारों की आजीविका पीतल और तांबे के बर्तन बनाने से ही चलती थी। वक्त बदला और बाजार में मशीनों से बनने वाले बर्तनों का चलन बढ़ गया। ऐसे में आज मात्र आठ कारीगर ही बर्तन बनाने का काम कर रहे हैं। प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी बुधवार 8 नवंबर की सुबह मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के करीबी और पटाखा व्यापारी सुरेश घिंगानी के घर पहुंची। ईडी ने सुरेश के घर एक महीने में दूसरी बार छापामार कार्रवाई की है। कहा जा रहा है कि उन्हें महादेव और अन्य घोटालों के लेन देन से जुड़े अहम सबूत मिले हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।